इरफान खान के अपोजिट हिन्दी मीडियम में नजर आ चुकी पाकिस्तानी फिल्म और टीवी ऐक्ट्रेस सबा कमर एक टीवी इंटरव्यू के दौरान फूट फूट कर रो पड़ी, जिसका कारण जान शायद आप भी दुखी हो जाएं। आपको बता दें, पाकिस्तानी टीवी चैनल APlus को दिए इंटरव्यू के दौरान अपनी आप बीती सुनाते हुए वह रो पड़ी। पाकिस्तानी होने के कारण उन्हें एयरपोर्ट पर अपमान झेलनी पड़ी थी। जिस तरह का अपमान उन्हें सहना पड़ता है और जिस तरह का व्यवहार उनके साथ किया जाता है, सबा इस बात से बेहद दुखी नजर आई। एक बीती घटना को याद करते हुए सबा ने कहा, हमारी सरजमी पाकिस्तान, जिसके हम नारे लगाते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, लेकिन जब हम बाहर जाते हैं और जिस तरह हमारी चेकिंग होती है, मैं बता नहीं सकती। मुझे इतना अपमानजनक लगता है कि जब एक एक चीज़ आपकी चेकिंग होती है। उन्होंने इंटरव्यू के दौरान आगे कहा, मुझे याद है कि एक बार मैं किसी फिल्म की शूटिंग के लिए तिब्लिसी जॉर्जिया गई थी। जो मेरे साथ क्रू मेंबर था इंडियन, सब निकल गए और बस मैं रुक गई। मेरा जो पासपोर्ट था उसने मुझे रोक लिया। मैं पाकिस्तान से हूँ। मेरी पूरी जांच हुई, मेरा इंटरव्यू हुआ, फिर मुझे जाने दिया गया। उस दिन मुझे एहसास हुआ कि ये इज्जत है हमारी, ये पोजीशन है हमारी, कहाँ स्टैंड करते हैं हम। इस इंटरव्यू के लाइव होते ही सोशल मीडिया पर यह वायरल होने लगा। दिल खोलकर अपनी बात सामने रखने की वजह से जहां कई लोगों ने उनकी तारीफ की, तो वहीं कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने अपनी सरजमी के खिलाफ बोलने के लिए उन्हें काफ़ी खरी खोटी सुना डाला। सबा पाकिस्तान की फेमस एक्ट्रेस है। उड़ान, जिनाह के नाम जैसे टीवी शोज में नजर आ चुकी सबा मंटो, लाहौर से आगे जैसे फिल्मों में भी अपना अधिकारी दिखा चुकी है।
For more information, log on to www.glibs.in.